Hello students, welcome to पढ़ लेना, और मैं आपको कराने जा रहा हूँ एक play जिसका नाम है Wonder, इसको लिखा है RJ Placeyo ने, और basically आपके syllabus में सिरफ इसके तीन ही part है, part 1, part 4, part 8, तो मैं आज आपको part 4 कराने जा रहा हूँ, जिस part का नाम है, Why I did not sit with August the first day of the school, मैं क्यों, August के साथ पहले दिन नहीं ब पर है Jack Will, Jack Will के बारे में मैंने आपको character sketch के अंदर बताया था, जब मैंने आपको introduction कराया था, अगर आप लोगों ने वह introduction की वीडियो नहीं देखी है, तो please अभी जाके check out करो, तब ये पढ़ो तो आपको अच्छे से समझ आएगा, Jack Will basically वो बच्चा होता है, उन तीन बच् से कौन थे, तो मैं बताता हूँ, पहला था यही Jack Will, जो बात में August का best friend और अच्छा friend बन जाता है, दूसरा था Julian, जो basically August को बहुत ज़्यादा bully करता है, और तीसरी होती है Charlotte, जो बहुत ही ज़्यादा बातुनी लड़की होती है, मैं आपको suggest करूँगा कि इसकी picture देखे, य या फिर आप कहीं पर भी कहीं से भी download करके देख सकते हो, इस picture का नाम भी wonder ही है, चिक है, तो या पर हम Jack Will का point of view देखने वाले हैं, इस chapter के अंदर कि वो क्या बताता है August के बारे में, और वो जो पहले दिन आया था August, तो उसके बारे में इसकी क्या feeling थे यह क्या करना चाता तो चलो, start करते हैं, why I didn't sit with August the first day of the school, तो Jack Will बोल रहा है कि क्यों मैं नहीं बैठा August के साथ first day of the school, तो अपना reason बता रहे कि क्यों नहीं बैठा, okay, I am total hypocrite, तो Jack Will कहता है कि माना मैं बहुत जादा hypocrite हूँ, मैं बहुत ही बड़ा hypocrite हूँ, hypocrite मतलब दो अगला, मतलब की दो बा the very first day of the school, I remember seeing August in the cafeteria, मुझे अच्छा सियाद है कि मैं, मैंने August को first day of school में, cafeteria की तरफ जाते वे देखा था, cafeteria क्या होता है, cafeteria है कैसे place होती है, school के अंदर, मतलब of course America में, हमारे इंडिया में तो नहीं है, पर cafeteria है कैसे जगा होती है, जहां पर बच्चे जाकर अपना लंच करते ह research के समय, ठीके वहां उनको खाने के लिए भी मिलता है, और कैसे तो क्यों आपर, मतलब snacks बगर भी मिल जाते हैं, खाने के लिए अगर बच्चा को यह खाना ने कर आए तो, everybody was looking at him, तो उस समय क्योंकि August मेया नेया गया था सू स्कूल के अंदर, तो सभी लग लोग August को बहु इसी ने नहीं देखा था, तो लोग उसके बारें बात कर रहे थे, उसको देख रहे थे, और किसे को नहीं पता था, कि वो, उसके मतलब used to रहे थे, उसके face से, और even knew that he was coming to beecher, beecher क्या है, तो it is a school, ठीक है, school जहां पर औगी जाता है, मैंने आपको introduction बता रहे तो किसे को भी नहीं पता था, कि वो, बीचे स्कूल में पढ़ने आ रहा है, so it was a total shocker for a lot of people, तो हर एक बच्चे के लिए, ये बहुत ही बड़ा क्या था, shocker था, shocker मतलब कि बच्चे वो, surprise भी थे, साथ के साथ, shock थे, amused थे, बहुत रहा है, कि ये हमारे स्कूल में पढ़ने आया है, ठीक है, on the first day of the school, most kids were even afraid to get near him, बहुत सारे बच्चे तो उसके पास आने से भी क्या कर रहे थे, डर रहे थे, afraid मतलब डर ना, तो वो डर क्यों रहे थे, क्योंकि उनको लग रहा थे, कि ये एक तरह की विमारी है, जो उसके face पर है, और अगर उसको छूलेंगे, तो शायर य बुली था, अगला, पर पता नहीं क्यों, मेरा भी मन नहीं किया, उसके साथ बैठने का, तो यहाँ देख सकते हो कि, अगर एक इनसान के साथ कोई कमी है, या कुछ हुआ है उसको, तो लोग उसको कितना अपने आप से नगलेक्ट कर देते, दूर कर देते, कट आफ कर देते, I had been hanging out with him all the morning, हाला कि मैं पूरे दिन उसी के साथ था, long, बहुत समय तक था, because we had so many classes, तो अमेरिका में क्या होता है, कि जैसे आपने कोई subject choose किया, तो आप उस subject की class में जाके बैठ कर पढ़ते हो, तो वो बहुत रहा है कि मेरी classes और August की classes साथी साथी और वो एक दूसरे के बगल में बैठे बैठे, तो बहुत समय, you know, Jack ने बिता लिया था August के साथ, इसलिए उसका मन नहीं था, उसके साथ बैठने का, and I guess, I was just kind of wanting a little, little normal time to chill with other kids, अब वो हमें real बात बता रहा है कि शायद मेरा मन था कि वो August के साथ ना बैठे, और वो एक normal, you know, time बिताना चाता था, क्योंकि August के साथ बैठना, लोगों की नजरों में आना, August के साथ जाना, घूमना, लोगों में नजरों में आना, तो वो एक normal time चाता था, दूसरे बच्चों के साथ चेली करने के लिए, मजे करने के लिए, इसलिए वो August के साथ cafeteria में नहीं बैठता है, So when I saw him move to a table on the other side of the lunch, जब lunch में, वो एक table पे जाके बैठ जाता है August, जब बैठ जाता है, तो ये चीज़ किस ने देखी, Jack ने देखी, I purposely found a table as far away from there as I could, तो उसने purposely बोड़ा है कि मैं जान मुझ के, उससे जितनी भी जादा दूर हो सकती, जितनी जादा दूर हो सकता था, जितनी भी जादा दूर, उतनी जादा दूर जाके मैं बैठा, क्योंकि वो नहीं चाता था August के साथ बैठना, और कह सकता हो कि, वो नहीं चाता था, लाइम लाइट में आना, लोगों की नजरों में आना, इसलिए वो August के साथ नहीं बैठा लंच के समय और वो दूसरे बच्चों के साथ बैठा I sat down with Isaiah and Luca तो यहाँ पर दो और करेक्टर इंटर्डूस हुए जो basically important नहीं है even though I would never met them before तो बहुत है कि मैं जाकर किस के साथ बैठा Isaiah के साथ बैठा और Luca के साथ बैठा हाला कि इससे पहले वो कभी भी मिले नहीं थे मतलब कि Isaiah लुका से कभी भी Jack मिला नहीं था and we talked about baseball उन लोगोंने baseball के बारे बात करी whole time पूरे lunch के time and I played basketball और वो basketball भी उन्होंने खेला with them time at recess recess क्या होता lunch में lunch time में जब खाना खाने के बाड़ा आप खाली समय तो आप खेलते हो ना तो वहीं चैस तो खेलने के लिए उन्होंने basketball खेला they became my lunch table from then on और उसी दिन से वो उन्ही के साथ बैठने लगा मतलब lunch table पे lunch के time पे वो उन्ही के साथ बैठने लगा I heard summer मैंने summer को बोलते हुए सुना head sat down with august sorry मैंने summer को summer के बारे में सुना कि summer बैठी थी किस के साथ august के साथ मैंने अको उताया था कि summer और jack दोनों ही क्या है august के बाद में बहुत अच्छे friend मन जाते है तो summer शायद इसले बैठी होगी क्योंकि उसने देखा कि august जो है वो बेचारा अकेले बैठा है तो summer आके उसके साथ बैठी है उससे दूस्ती वो उसकी भी करने लगती है with surprise me because I knew for a fact she wasn't one of the kids that tushman had talked to about being friends with august तो ये बात ना jack को बहुत surprised करती है क्योंकि इसको ये बात पता होती है कि जो principal sir है जो टेश्मन है mr. टेश्मन है उन्होंने summer को तो नहीं बोला था कि august के साथ बैठ निकले वो तो कुछ बच्चों को बोला था जैसे कि jack को और you know शार्लोट को और julian को ठीक है तो इसको ये बात पता थे कि summer को तो नहीं बोला तो पता नहीं कि वो बैठी so i knew she was going doing it just to be nice तो इसको ये बात पता थे कि summer इसलिए बैठी थी आओगा इसके साथ क्योंकि वो इसके साथ nice होना चाते थे nice behave करना चाते थे and that was pretty brave और ये बात तो बहुत बड़ी बात थी क्योंकि जिसके साथ कोई बच्चा नहीं बैठा है उसके साथ summer जाके बैठी है तो ये बहुत बड़ी बात थी और ये बात कौन सोच जा था I thought मतलब कि Jack सोच जा था कि तो काफी बड़ी बात हो गई कि summer जाके बैठी थी you know so now there I was sitting with summer and august अब मतलब वो दोस बन गया है किसका summer का भी और august का भी august का भी दोनो तीनो दोस बन गया है तो तीनो एक साथ बैठे में है lunch time पे and they were being totally nice to me as always और वो हमेशा से अच्छे रहे है Jack के साथ august तो काफी जादा अच्छा रहा है Jack के साथ और summer तो रही है तो दोनों ही बहुत अच्छे से रहे Jack के साथ and I filled them in about everything Charlotte had told me और फिर मैंने उनको सारी बाते filled them मतलब उनको सारी बाते बता दी जो Charlotte ने बताई थी मुझे अब क्या बाते बताई थी वो तो आपको novel पड़ के ही पता चलेगी अच्छे से except for the whole big part about my having snapped हां बट मैंने एक बात नहीं बताई थी जो मुझे बतानी चाहिए थी मतलब कि Jack ने बिसिकली यूनो लोगो यूनो यूनो यू प्यर प्रेशर होता है जब वो जूलियन और उनके ग्रुप में था तो Jack ने ऑगस्ट के बारे में कुछ बुरी-बुरी बाते बोले थी अंडर दे प्रेशर वही बोला ना अंडर दे प्रेशर ओफ बिंग ऑगी स्रेंड क्योंकि यूनो इसको लोग प्रेशर करते तो तो अगी का फ्रेंड है कैसे इंसान का फ्रेंड है उसका प्रेश देखा है तो इसने बीन ऑगस्ट के बारे में कुछ गलत बोल दिया था और इक और बात नहीं बताया उसने कि जूलियन की मॉम जूलियन जो था होई बुली की मॉन थी उसने बlorë था कि ऑगी थोड़ी सी हमारे बचों के साथ मतब ऑगी जैसे बच्चे जाते हैं बच्चों को अच्छा ही लगता तो ये बाते Julian ने नहीं बताई जो वो बाते जो Augie को hurt कर सकते थी वो बाते जैक ने Augie को नहीं बताई जो बाते Augie को hurt कर सकते थी next क्योंकि वो एक अच्छा friend बन रहा था I guess all I really told them बस मुझे इतना याद है कि मैंने क्या उनको बताया about was how Julian had had a holiday party मैंना उनको बताया कि कैसे Julian ने अपनी holiday की parties की ठीक है जो winter breaks होती है and managed to turn the whole grade against me और उसने basically सारे बच्चे को मेरे against कर दिया किसके against कर दिया था Julian ने तो इसके against मतलब की Jack के against कर दिया था It feels so weird और बोलता है कि मेरे को बहुत अजीव लग रहा है कि कोई इंसान मेरे से बात नहीं कर रहा कोई बच्चा मेरे पास नहीं आ रहा I said यह बात मैंने किस से बोली August से बोली और फिवने उससे बोला कि to not have people talking to you pretending you don't even exist जब बच्चे तुमसे बात ही नहीं करते लोग तुमसे बात ही नहीं करते और इस तरह के से pretend करते हैं कि तुम इस दुनिया में exist ही नहीं करते यह बात मैंने जब Augie को बोली कि मिर को बहुत बुरा लग रहा है कि लोग मिर से बात नहीं करें बच्चे मिर से बात नहीं करें ऐसा लग रहा है कि मैं हूँ ही नहीं इस दुनिया में Augie started smiling Augie जो है वो इस बात को सुनके smile कने लगता है और फिर वो बोलता है you think तुम्हें बस लग रहा है यह चीज? He said sarcastically welcome to my world उसने sarcastically यह बोला कि welcome to my world ऐसा क्यों बोला? sarcastically का मतलब होता है कि बोलते हम कुछ है और meaning कुछ और होता है ऐसा लग रहा है कि मैं इस दुनिया में exist ही नहीं करता हूँ तो Augie यह बात सुनके smile करता है बोलता है कि welcome to my world इसका मतलब यह है कि Augie को यह चीज तो पहले से ही feel हो रही है क्योंकि उससे कोई बात ही नहीं करता है उसके पास कोई आता ही नहीं तो Augie इसलिए जाक और Augie बहुत यह अच्छे फ्रेंड हो जाते हैं और यह था जाक का overview आई होप आपको यह चैप्टर अच्छे से समझ आया हो अगर इस चैप्टर से लिटर आपको थोड़ा सा भी आप इसकी मूवी जरूर देखेगा आपको अच्छा लगेगा और आपको यह जो चैप्टर है और अच्छे समझ आ जाएगा